अलो फ्रेंट्स मैं हूँ एस्ट्रॉलिजर और वास्तु कंसल्टंट रिधी बहल आज मैं आपके साथ एक बहुती इंट्रिस्टिंग और बहुती इंपॉर्टन टॉपिक डिस्कस करने वाली हूँ elections आ रहे हैं हम सब जानना चाहते हैं कि हमारे देश का future क्या है हम सब concern है हमारे देश की economic conditions के बारे में security के बारे में और as citizens होना भी लाजमी है हम सब चाहेंगे कि center में जो है एक strong government eye एक ऐसी government eye जिससे कि हमारे country का और development हो तो आज मैं आपके साथ में discuss करने वाली हूँ श्री मोदी जी की horoscope और श्री रहुल गांदी जी की horoscope मोदी जी की देखिए कुंडली में इनका जो है डिश्चिक लगन है इनका जो मंगल है वो बहुत ही strong है वो लगन में बैठा हुआ है चंद्रमंगल योग बन रहा है और वो लगन में बैठा है तो जो इनका नीचर है वो एक competitive person का नीचर है देखे जिस तरह से इनकी life span रहा है उसमें भी आद देखे जो है जब मंगल अपनी राशी का होता है तो वो रुचक योग बनता है तो वो भी मोदी जी के कुंद्ली में बनता है किसी भी राजनिता की कुंद्ली में शनी का रोल जो है बहुत important होता है क्यों क्योंकि शनी जो है वो कारक है और सात्वे घर का भी स्वामी है सात्वा घर जो है वो पदप्राप्ती का घर होता है सात्वा घर जो है आपकी पबलेक इमेज का घर होता है आपकी पॉपुलारिटी का घर होता है अब देखें पिछले कुछ सालों में मोदी जी की जो इमेज रही है जो इनकी पॉपुलारिटी रही है सिर्फ इंडिया में ही नहीं पूरे विश्ववर में इनकी पॉपुलारिटी जो है वो बहुत बढ़ी है तो उसमें ये शुक्र और शनी का जो योग बनता है जो कॉमिनेशन है दसमे घर में वो बहुत इंपॉर्टन रोल प्ले कर रहा है तीसरी जो बहुत इंपॉर्टन चीज है जो जोतिश लोग काफी इसको मिस्यूस करते हैं और लोग बहुत डर जाते हैं वो एक टर्म है जिसे कहते हैं साड़े साती लोग बहुत घबरा जाते हैं इसे हम Sa Amdyn साथी के बारे में बात canvas जर्तों साथिर जो है कि जो है सारइसाती चल रही है अभी की नहीं चल रहे ब्लब है और झालेसा इससा नहीं यह साथी का Last cavity जल रहा है इनके साथ और जिस तरह से साड़े साती Moodi जी के लिए तो मुझे बहुत उमीध हैं कि जाते जाते साड़े साती कुछ न कुछ फवेवरिबल रिस्ल्ट composition Moodi जी को ज़रूर दे के जाएगी थोड़ा सा जो मुझे negative लगता है इनकी कुंडली में health issues थोड़े मोदी जी के साथ हो सकते हैं जो कि year end में मुझे लगता है पर क्योंकि अभी हम बात कर रहे हैं elections की तो जिस तरह से ग्रह दशा है जिस तरह से इनकी दशा चल रही है उन सबसे मुझे लगता है कि stars are quite favorable for him और results जो है वो इनके favor में ही आएंगे जो दूसरी कुंडली हम discuss कर रहे है वो है श्री राहूल गांदी जी की इनका तुला लगन है इनके कुंडली में जो एक बहुत strong योग बनता है जिसे हम कहते है महा भाग्य योग वो इनके बन रहा है महा भाग्य योग क्या होता है कि यदि आपका दिन का बर्त है और सूरे चंद्रमा और लगन अगर आपके odd sign में है तो महा भाग्य योग बनता है महा भाग्य योग जिनका होता है लाइफ एस लिडिल इजी यह बहुत जस्टिफाइए करता है राहूल गांदी की पत्री में क्योंकि जिस फैमिली में परिवार में पैदा हुए है और यही भी एक कारण है कि इन्होंने जो है राजनीती को अपना करियर अडॉप्ट किया है राहूल गांदी जी की अभी जो दशा चल रही है और आगे जो उनकी आने वाली दशा है वो राहू की है 2021 के बाद मैं यह फोर्सी करती हूँ जब इनकी राहू की दशा शुरू होगी जैसा मैंने मोदी जी की पत्री में देखे का था कि शनी जो है वो कारक होता है मासस का जनता का और शनी का प्लेस्मेंट एक राजनेता की पत्री में बहुत इंपॉर्टन डॉल प्ले करता है राहूल जी के केस में जो एक नेगेटिव ड्रॉबैक आ जाता है वो यह आ जाता है कि इनकी कुंडली में शनी जो है वो नीच का है और नीच का सात्मे घर में जो की मैंने बत वो इनके लिए बहुत favorable work करेगी तो अगर हम इन सब इस discussion को अगर हम sum up करे और अगर हम आज की स्थिती की बात करें तो अभी की जो इस साल 2019 के आगे आने वाले 2-3 महिने हैं उसमें जो है जो stars favor कर रहे हैं वो मोदी जी की दशा और मोदी जी की planetary position वो जादा strong और जादा favorable है so we can really expect positive results coming for Modiji Friends, आज यो भी discussion किया है ये as a astrologer, as a researcher of astrologer ये मेरे personal views है on both the horoscopes www.hridhibehal.com नाम से मेरे website है और astrohridhibehal नाम से मेरा Facebook page है I would really request and I would really appreciate your feedback on that Thank you झाल